नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार में बिहार कांस्टेबल की भर्ती निकाली गई, एक 2020 एडवर्टाइजमेंट संख्या था और ये वैकेंसी निकाली गई थी दोस्तों स्वाभिमान पुलिस बटालियन के लिए। आपको बता देना चाहते हैं कि इनमें वो छात्राएं जिन्होंने आवेदन किया था उनमें से 10 ऐसी छात्राएं हैं जिनका कि फ़ोटो और सिग्नेचर मैच नहीं कर रहा या फिर उनके अपडेट जो फ़ोटोज़ हैं वो यहाँ पे सही से अपलोड नहीं हो पाए थे, जिसके लिए ये विज्ञापन संख्या एक 2020 में जी हाँ अपडेट किए गए हैं दोस्तों इस नोटिस के जरिए कि आप अपना सुधार कर लीजिए, आपको एक बार और मौका दिया जा रहा है। और इसके रिगार्डिंग एक अपडेट और है जो कि मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से। आपको एक अपडेट दिया गया है और डेट भी दिया गया है कि 27 अगस्त से 5 सितंबर के बीच पे यहाँ पे एक लिंक एक्टिवेट किया जाएगा, जिस पे जाके आप जो छात्राएं हैं वो अपना फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड कर सकेंगी। या 15 से लेकर 25 केबी तक का ही आपका फ़ोटो और सिग्नेचर होना चाहिए है, ये ध्यान रखेंगे। और हिंदी और अंग्रेजी दोनों ही फ़ोटो आपको लगेगी और काले पेन से ही आपको सिग्नेचर करना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और उसको स्कैन करके फिर से आपको अपलोड करना है। साइज यहाँ पे वर्णित किया गया है, नाम यहाँ पे उन सभी छात्राओं का और रजिस्ट्रेशन नंबर दिया गया है, यहाँ पे वो चेक कर सकती हैं जिनका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है फोटो और सिग्नेचर के चलते। तो ये एक छोटी सी अपडेट यहाँ से है दोस्तों, लेकिन यह अवसर जो है आपको अंतिम अवसर दिया गया है जो कि आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे देख सकते हैं। डेट 26 अगस्त का ही अपलोड किया गया है अभी अभी थोड़ी देर पहले, देख सकते हैं आप ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाके। जी हाँ, आप 26 अगस्त का ये अभी अभी का अपडेट है दोस्तों, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये अपडेट यहाँ पे आपको मेंशन किया गया है। अब ये लिंक जो है यहाँ पे एक्टिव किया जाए किया गया है दोस्तों 27 अगस्त से 5 सितंबर के लिए, तो कल से ये एक्टिव हो जाएगा। यहाँ पे कल जाके आपका अगर जिन दसों छात्राओं का यहाँ पे आवेदन में फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड नहीं हुआ है तो वो यहाँ पे आवेदन कर सकती हैं। ये तो हो गया दोस्तों इसके रिगार्डिंग अपडेट, लेकिन इसकी वैकेंसी जो आई थी इसका एग्जाम कब लिया जाएगा उसके रिगार्डिंग भी एक नोटिस है हमारे पास यहाँ पे, जो कि मैं आप तक शेयर करने जा रहा हूँ। लेकिन एक छोटा सा अपडेट और कि चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन यहाँ से आपको पल पल की खबर मिलती रहे सबसे पहले। दोस्तों यहाँ पे बता देना चाहते हैं कि जो सुबह में वैकेंसीज के बारे में अपडेट किया गया है, इस वीडियो को भी खासकर देखिएगा और बीटीएससी के बारे में भी जो अपडेट किया गया है इसे भी आप खासकर जरूर देख लेंगे। चलिए अब लेकर चलते हैं इस नोटिस पे जो कि यहाँ पे अपडेट किया गया है दोस्तों इस बहाली की प्रक्रिया को लेकर। जो भी छात्राएं यहाँ पे आवेदन की थी ये अपडेट दिया गया है दोस्तों, आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे। जी हाँ, ये है बटालियन यानी कि स्वाभिमान पुलिस बटालियन के लिए ही भर्ती निकाली गई थी, जहाँ पे आपके जो जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा पश्चिमी चंपारण बेतिया की तरफ से इसका एक अपडेट आया है कि आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं एम जे के मध्य विद्यालय महाविद्यालय बेतिया, रामलखन सिंह यादव, ये बेतिया जो है क्षेत्र है, यहाँ पे इनके कुछ सेंटर्स होने वाले थे इस एग्ज़ाम को लेकर, जो कि यहाँ पे अपडेट किए गए थे यहाँ पे। और ये 24 अगस्त का एक अपडेट था। विषय है यहाँ पे बोला जा रहा है कि केंद्रीय चयन परिषद की जो सिपाही भर्ती थी उसमें बिहार पुलिस अंतर्गत बिहार स्वाभिमान पुलिस बटालियन के सिपाही को लेकर करीब जो चार सौ चौवन पदों की यहाँ पे प्रक्रियाएं निकाली गई थी, इसका चयन भर्ती हेतु आवेदन मांगे गए थे। उसके लिखित परीक्षा हेतु यहाँ पे 4 अक्टूबर 2020 यानी कि यानी रविवार को आपका एग्ज़ाम होने की संभावना है। तो एक प्रस्तावित तिथि है ये, यानी कि टेंटेटिव डेट है ये। 4 अक्टूबर को आपका एग्ज़ाम डेट निकाल दिया गया है। तो आप अपनी तैयारी थोड़ा जोर और कर लेंगे। जी हाँ, दोपहर दो बजे आपको वाई टी एजुकेशन पे हम लोग क्यूज सेक्शन दे रहे हैं, जहाँ पे जी के जी एस हिंदी इंग्लिश की तैयारी आपकी कराई जा रही है। तो ये वीडियो आप लोग देखेंगे और तैयारी में लग जाएं जो भी छात्राएं इसका फॉर्म भरी हैं, क्योंकि 4 अक्टूबर को दिन रविवार को इसका एक ही पाली में एक ही एग्ज़ाम होगा, जिसका केंद्र ये सारा ऊपर निर्धारित किया गया है। बेतिया में ये सारे सेंटर्स हैं यहाँ पे, ठीक है दोस्तों, तो ये ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे बोला गया है दोस्तों कि जो भी अध्यक्ष हैं यहाँ के केंद्रीय चयन परिषद के सिपाही भर्ती को लेकर यहाँ पे इस पत्रांक के द्वारा 21 अगस्त को ये अपडेट मेंशन किया गया था, जो कि 24 अगस्त तक इसको बेतिया के पश्चिमी चंपारण के जिला शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा अपडेट भी किया गया है। दोस्तों ये उपर्युक्त विषय के संबंध में अगर हम बात करें तो अंकित होता है यहाँ पे कि जो भी यह सूचित किया जाता है कि केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती द्वारा बिहार पुलिस अंतर्गत बिहार स्वाभिमान पुलिस बटालियन में सिपाही भर्ती का चार सौ चौवन पद का ये वैकेंसी निकाला गया है, जिसकी लिखित परीक्षा जो है प्रस्तावित 4 अक्टूबर को होने वाली है। यही एक विषय में इसी, इसी बात को यहाँ पे वर्णित किया गया है। आगे चलते हैं, कुछ अपडेट और है यहाँ पे जहाँ पे मेंशन किए गए हैं, जी हाँ, इनकी परीक्षाओं को लेकर। तो ये नोडल दिया गया है दोस्तों शिक्षा पदाधिकारी को कि एग्ज़ाम को आपको कैसे कंडक्ट कराना है, ठीक है। तो ये जितने भी और शिक्षा जिला पदाधिकारी हैं उन सबको भेजा जाएगा जहाँ जहाँ इसके सेंटर्स होंगे उस उस ज़िले में। दोस्तों उल्लेखनीय है कि कमरों की संख्या में कम से कम 24 अभ्यर्थी से ज़्यादा लोग नहीं बैठेंगे और सुविधा अनुसार बैठने लायक परिस्थितियां होंगी उन परीक्षार्थियों के लिए। यहाँ पे कोरोना को लेकर जो भी निर्देश जारी किए गए हैं उसको सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर भी बातें हुई हैं इसमें, और हर दो गज पे एक अभ्यर्थी बैठेगा तो इसका एग्ज़ाम लेना संभव हो पाएगा। ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड होंगी, तो इसलिए आप लोगों से बोला जा रहा है कि ये सारी चीज़ें देख लीजिए अच्छे से, तैयारी शुरू कर दीजिए। और अतः यहाँ पे निर्देश दिया जाता है कि दो परीक्षार्थियों के बीच कम से कम दो गज की दूरी होगी और जो भी प्रकाश, पानी, बेंच, डेस्क सब कुछ सुविधाएं वहाँ पे पहुँच सके आपके सीट के पास। जी हाँ, ऐसी स्थिति होनी चाहिए उस सेंटर की। 24 घंटे के अंदर इस कार्यालय को उपलब्ध करना सुनिश्चित किया गया है। जहाँ पे शिक्षा विभाग को ये दिया गया है अपडेट कि जिला शिक्षा पदाधिकारी पश्चिमी चंपारण बेतिया को ये निर्देश दिए गए हैं। और ये नोटिस आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पश्चिमी चंपारण के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाके चेक कर सकते हैं दोस्तों।
दोस्तों, अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो अब मैंने आपको शेयर कर दिया है टेलीग्राम पे, तो आप वहाँ से जाके इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। दोस्तों, आपको बता देना चाहते हैं कि जो भी पश्चिमी चंपारण बेतिया की तरफ से अध्यक्ष केंद्रीय चयन परिषद की तरफ से अपडेट दिया गया है, जो कि आपको यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। तो परीक्षा के केंद्र और केंद्राधीक्षकों का मानदेय की राशि उनके लिए है, जो कि यहाँ पे ड्यूटीज़ में जाएंगे एग्जाम लेने के लिए, उनके लिए है। तो यहाँ पे ये अपडेट है एक, जो कि बताया गया है कि आपका एग्ज़ाम है, जी हाँ दोस्तों, चार अक्टूबर को। और एक अपडेट दिया गया है कि आप इन दस अभ्यर्थी जो हैं, जो कि यहाँ पे एग्ज़ाम में इनका फ़ोटो और सिग्नेचर मैच नहीं कर रहा है, तो वो अपना जाके सुधार करेंगे कल से लेकर पाँच सितंबर तक। तो ये दो अपडेट यहाँ से मेंशन किए गए हैं दोस्तों स्वाभिमान पुलिस भर्ती को लेकर। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल पैदा होता है कि क्या अब यहाँ पे जो बिहार कांस्टेबल का एग्ज़ाम हुआ था उसका भी शारीरिक दक्षता लिया जाएगा? तो देखिए, शारीरिक परीक्षा के लिए मैंने आपको पिछले वीडियोज़ में भी बताए थे कि अभी पटना का स्थिति, चूँकि आपको पता है कि फिजिकल टेस्ट आपका पटना गर्दनी बाग में ही होना है, लेकिन अभी भी पटना की स्थिति काफ़ी सही नहीं है और वहाँ पे कोरोना पॉजिटिव के केसेस बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन सुधार की आशंका बन रही है कि ये चीज़ें काबू में की जा सकेंगी और बहुत जल्दी सरकार इस पे बहुत सारा काम भी कर रही है ताकि इसको सुधार किया जा सके, जिसको लेकर जी हाँ रोज़ हिंदुस्तान पेपर प्रभात खबर में अपडेट भी दिए जा रहे हैं कि रिकवरी रेट बिहार का बढ़ रहा है, जिसके चलते अब यहाँ पे यह हर एक एग्ज़ाम लेना संभव हो पाएगा। जैसा कि कल मैंने एक अपडेट भी दिया था कि बसों का यहाँ पे जो परिचालन है वो भी शुरू कर दिया जा चुका है, बसेस वगैरह बिहार में शुरू हो चुकी हैं जाना। और वहाँ पे एक नंबर भी आपको मैसेज किया है कि अगर आपको रोहतास के क्षेत्र से कहीं भी एग्ज़ाम देने जाना होगा तो आप उस नंबर पर कॉन्टैक्ट करेंगे। वो वीडियो देख लीजिएगा जो मैंने बिहार परिवहन विभाग का एक वीडियो बना के डाला है कि बस का परिचालन चालू हो गया, उसमें एक नंबर दे दिया है मैंने आपको। जी हाँ, वहाँ पे आप कॉल करके उनसे बात करके जो पूछ सकती हैं, जो भी जिनको जहाँ एग्ज़ाम देने जाना होगा। तो चार अक्टूबर को ये एग्ज़ाम होगा आप स्वाभिमान पुलिस भर्ती का। और शारीरिक परीक्षा के लिए अभी थोड़ा सा इंतज़ार और करना पड़ सकता है आपको, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली ये डेट इसी महीने में आपको अपडेट किए जाएंगे। दोस्तों बहुत सारे एग्ज़ाम अभी पेंडिंग पड़े हुए हैं, बड़े-बड़े एग्ज़ाम पेंडिंग पड़े हुए हैं जिसको लेकर। और एक अपडेट आ रहा है दोस्तों बिहार एसटीटी एग्ज़ाम को लेकर। जी हाँ, बिहार एसटीटी के जो छात्र हैं वो छात्र कल इंतज़ार करेंगे एक बहुत बड़ी न्यूज़ का, क्योंकि कल जो है दोस्तों एक बड़ा खबर आ रहा है, आज ही एक्चुअली आ रहा है कि जो छात्र आंदोलन कर रहे थे जाकर बिहार एसटीटी के ऑफिस में, वहाँ पे जहाँ पे मुख्यालय है इसका, तो वहाँ पे उनको एफआईआर किया गया उनके ऊपर। तो एक कल बड़ी अपडेट आ सकती है इसके कुछ परीक्षाओं को लेकर या फिर इस केस से लेकर। तो ये एक अपडेट है दोस्तों जो कि मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से बताना संभव समझा। और आपको करना है क्या, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि हर एक छात्र तक जा, जा सके जिन्होंने इसका फॉर्म भरा है चार सौ चौवन पदों के लिए स्वाभिमान पुलिस की भर्ती को लेकर। तो धन्यवाद दोस्तों, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।